कैसे हैं आप सब लोग तो आशा करते हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे मैं भी ठीक हूँ और घर पे सभी ठीक है और हिमाचल में मौसम काफी अच्छा सा है फिलहाल अभी तो ठीक बनावा है और आज मेरा है साफ सफाई व्लॉग जी हाँ क्योंकि आज के दिन जो बाकी सारे काम जो है ना वो मैंने कर लिये थे जैसे की बच्छों को स्कूल भेजने का सुबा के टाइम कावशेड का बच्छों को नाश्ता वगरा दिन का लंच बनाया स्कूल भेजा उसके बाद किच्छन का सारी साफ सफाई अभी मैं पहुची हूँ बाहर हॉल में और म हमारे घर में थोड़ा सा काम भी रहता एक मैं सोचे थी कि जब वो कंप्लीट हो जाएगा तभी मैं दिखाती अदरवाइस इसमें जादा कुछ दिखाने को है नहीं इतना एक किचन है दो कमरे हैं छोटे छोटे बाकी बहुत जादा कुछ है नहीं अभी हमने कुछ इतना क Desmond Mia के लिए जो की पश्यों का गास का खेट का का मिसात में करते हो तो छलोग खेट का तो हमारे इतना जुआ नहीं होता लेकिन पश्यऊ-का तो बहुत है भी हमारे आठनों गाए हैं बतलimento दीन है लेकिन उनकी जो बच्ची आ न वह सारी जो है बेराबर हो चुकी है आप काम करना और मेरा ये था कि पहले जाड़ू जूड़ू सारा कुछ साफसफाई कंप्लीट हो जाए उसके बाद मैं उसको नहलाती फिर खुद भी नहा कि तोड़े आराम भी हो जाता है बैड़ भी जाते हैं आदे एक घंटे के लिए तो अभी वो इदर उदर नाच रहा अजाड़ू लगा के यहां पर मैंने कंप्लीट कर लिया हैं तो हमारे सबसे ज़ाड़ा गंदा नाच वाहर हो जाते हैं क्योंकि बार बार किचन में अंदर बाहर आते जाते रहते हैं और क्योंकि हमारे यहां पर रेत वाली मिट्टी है तो रेत तो मतलब उड़ के भी आ ये गार बहुत बहुत जिद्दी होता है ये कहीं भी थोड़ा बहुत भी पैरमें लगके अंदर आँ ही जाता है तो सफाई मेरी झारू हो चुका है अभी पहले न मैं अंदर ज़ाडू लगा लेती थी बाहर भी लगा लेती थी सुभाई बट अभी बच्ची श्कूल चारे उती है खाल ही जाड़ो लगाने के बाती है शपois नहीं के लगाने के लिए इससे काफी रट taş लगटा है अच्छे से घिसने की जरुवत नहीं पड़ती थोड़ा सा रफ सा होता है ना वो तो काफी अच्छा लग जाता है उससे और अभी मम्मी जो है मम्मी भी पानी ले निकले आए वे हैं बोटल में क्योंकि मम्मी निकलना है अभी घास कटवाने के लिए तो फिर धूप लगती ह है और प्यास लग जाती है धूप तो ना भी लगे बट प्यास फिर भी लग ही जाती है तो पापा जे जो है आप नहाने की तियारी कर रहे हैं और मम्मी घास को जानने की तो आप लोग कहते हैं कि आप पूरी फैमिली दिखाया करिए व्लॉग में तो ऐसे थोड़ा बहु आता था अब बढ़ा हो चुका है तो अब उससे भी पसंद नहीं है और में फालतो काम है यह जैसी आराम जी तो स्वागत करते हूं आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल मीना कवर हमाचले स्पेशल पर तो हो चुकी है एक और प्यारी से सुबह एक और नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और चलिए शुरू करती हूं आज का व्लॉग जो कि दिन से शुरू हो रहा है तो अभी मेरा जो सारा काम होता है किचन वगरा का वो सारा मैंने कर लिया था उसके बाद आज बहुत सारी कपड़े दो रही हूं क्योंकि बीच में बारिश थी फिर कह दोने को बहुत है तो चले दिखाते हूं आप यहां पर यह देरे के हैं इसको मैंने धो लिया है और इनको मैं धूप में सूपने के लिए रखावाए मैंने इसके लिस्स जो है वो मैंने ऐसी रखे में इसके साथ ही नहीं तो ना गुम जाते ही वारे यह है साथ ही में नेन और यह है नेना की एक और जूते नेना की जो मतलब हम बोलते हैं जाने आने वाले तो यह वाले शूज जो है यह मुझद होने हैं यह बहुत अच्छे शूज होते हैं मतलब वाशेबल इनको जैसे मर्जीद हो खराब नहीं होते और इसका जो वहता है नहीं निकाला भाए तो मैंने ज्यादा तर देखा है ना और मैं पहले मैं भी ऐसी करती थी मतलब डिटेरजिन घूलती थी ना जैसे टप में या बार्टी में और उसमें भीगोती थी शूज को तो थोड़े बहुत तो उससे साफ हो जाते हैं बट अगर आप बिल्कुल चम चमाते हुए करना जाते हैं तो थोड़ी देर के लिए भीगोई है ना और जो कपड़े दोने का साबून है उसको लगाईए शूज में जहां-जहां मैला है और उसके बाद कपड़े दोने के ब्रेश से ना उसको घिसके निकाल लिए थोड़ा सा घिसना पड़ेगा बस लेकिन जूते जो है तो काफी अच्छे से साफ हो जाते तो आप भी ट्राइ करके देखेगा और बताईए जरूर कमेंट सेक्शन में मेरे वीडियो जो देखते हैं बहुत सारी हाउस वाइफ है वो देखती है आप लोग किस तरह से दोते हैं अपने बच्छों के शूज इसी तरीके से दोते है तो देखेगा पैंटी होते हैं आप लोगें तो अगर डिटेजन से कर ना हो तो बहुत टाइम लगता है उसमें साफ करते करती हैं लेकिन जलदी का काम करना तो तो बस कुछ डिटेशन में डूबूए उसके बाद फिर साबून लगा कर घिस लिए तो जलदी हो जाते हैं और यहां पर यह वाले शूज वेना वाइट वाइट कलर के होते हैं, बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, तो यह वैसे नहीं कभी कभी पहनती है, जब कहीं आना जाना होता है, तो बाखी ऐसे ज्यादा तर नहीं, तो इसको ना मैं धूकर रख दूँगी, क्योंकि सर्दिया जो है वो आएंगी, तो फिर सर्दियों के लिए चाही होते हैं यह वाले शूज और इसमें यह है कि मतलब गर्मी सर्दी का कोई ऐसे इशू नहीं होता, आजकल जो लिड़कियां जीन्स पहनती है, तो जीन्स पहमेशा बारह महीने शूज ही पहनती है, ऐसा कुछ नहीं है कि वो सेंडल पहनती हो या कुछ और, आजकल मतलब फैशन ही कुछ ऐसा बन चुका है बच्चों का, बच्चे स्पोर्ट शूज में रहते हैं हमेशा, और मैंने कहा था आपसे कि आज की पूरे व्लॉग में साफ सफाई ही है, और आज मैने हॉल जो है ना, उसकी बड़े व फिर उसको निकाल लूँगी और फिर दो तिन बार खाली करूँगी ना, इस तो जल्दी सूख जाते हैं, यहां पे धहरे के जूते जो हैं, इनको भी मतलब मियां पे धूप में रखावाए तो अच्छे से सूख जाएंगे, अभी जो यह हमारे तो बोलते हैं, इसको पता जाता है ना, लाइट कलर, तो प्रॉपर बूट साफ नहीं होता, इसके गंदे होने का कारण मैं आपको बताती हूँ, इतना गंदा नहीं होता था, इस पर क्या हुआ ना गई वी थी, दादी के साथ गई तो मुझे आनी कहां लेगे थी हो, और वहां पे जाके उसने जैसे शूर खोल दिये, सॉक्स खोल दी ना, और ऐसी मिट्टी वाले पाउं से दुबारा से इसको लगा लिया, और उसकी वज़े से ये बहुत गंदे हो गए, वैसे ये साफ नहीं हो चुके काफी, लेकिन उतने जादा साफ नहीं हुए, जैसे की होने चाहिए थे, तो यहां प जो है, यहां पे हावाई काम करने को, यह मैट इतने भारी है, और यह मतलब इसी तरही के से धोती हूं जैसे कपड़े दुएते ना, और उसका पानी मैं इसके उपर को डाल दिया था जैसे मशीन में से पाने निकलता है तो उसको मैंने मैट के उपर डाल दिया था अभी जो कपड़े दोने का ब्रश है इस से मैं इसको घिस घिस कर साफ करूँगी तो इसी क्या होता है ना जो भी कुछ छोटा मोटा कच्रा वगरा होता है बाल घीरे वई होते हैं मैट पे लगे वह यतों आज सारे इससे साफो जाते हैं बहुत अच्छे से और फिर मैं इसको निकाल निकाल के साइड करती रहती हूं तो यह तो मैट जो है मैं चाएद दो महीने पर तुद़ हो कि मैं आगे आगे साफ करती रहती हूं पीछे पीछे तबाही फलाती रहती है मुझे लगता है कि सभी के बच्चे ऐसे होते होंगे है और मैं आप लोगों के साथ ऐसी बाते करती हूं को सब्सक्राइब जरूर करें तो अभी नलके से पान निगलते बहुत टाइम लग रहा था तो मैंने एक ड्रम में से निकाल दिया ना यहाँ पर बाल्टी को और यह देखे कुछ इस तरह से मैं एक-एक साइड से लेते हुए पहले इसको साफ करती रहूंगी फिर उसको साथ दोती बड़ी हमने यह लीवी थी तो इसको दो बड़ा मुषम आपि कर दो मदलब मैं उठाने लगती हूं तो मैं अकेले उठानी पाती हूं जब यह सुखी भी होती तो बड़ी जोर लगाके उठाना पड़ता है और जब तो गिली होती है तब तो पॉसिबल इने इसको मैंने थोड़ी तेरी ऐसी रख दिया था यहां पर क्योंकि उठाना मुश्किल हो जाता है गी ले को तो बहुत ज्यादा भारी जो है ना वो लेडिस को नहीं उठाना चाहिए जितने कपेस्टी हो उसे साब से ही उठाएं नहीं तो फिर हमें दिक्कत जो है वो होती रहती और इस मैट को धुने के लिए साबुन का इस्तिमाल बिलकुल न करें। सेच में इस मैट को धुने के लिए जो टेटरजेंट होता है उसे का यूज़ करें क्योंकि साबुन कई इसमें वैसे ही निशान रह जाते अगर अच्छे से नहीं गिसा होगा कहीं पर छूट गया तो फिर वहां पर निशान वैसी रहे जाते तो इसके लिए बैस्ट है कि जो साबुन ये डिटरजिन का पानी होता है डिटरजिन को घोल ले पानी में और उससे इसको अच्छे से clean करें तो अच्छे से ये साफ हो जाती है तो आज पूरा vlog साफ सफाई का vlog ही रहा और साथ तक वो भी अभी खेल रहा था नहाने के बाद फाइनली काफी खुश हो गया था मैं भी यहांपे नहा चुकी हूँ hair wash पैने कर लिया है और अभी उसको ये मतलब नहा लिए ना तो फिर तसली हो जाती है तो चलिए जी आज के व्लॉग का एंड जो है यहीं कर रही हूँ उमीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी कुछ ना कुछ छोटी मोटी बाते जो है वो आप शायद सीखें भी होंगे इससे मुझे लगता है कि ये सारी बाते तो पहले से ही सभी को आती होंगी नहीं आती होंगी तो कोई ना कोई तो सीखाई होगा और मिलूंगी आपसे एक और नहीं वीडियो एक और नहीं व्लॉग के साथ अप तक के लिए खाते पेते रिये मस रहिए खुश रहिए और जिंदिगा कोई पता नहीं कब क्या हो जाए तो दिल खोल के जीए दिल खुल के हसिए अपने आप भी कुश रखिए औरों को भी कुश रखिए क्योंकि हमारे साथ सिर्फ यहीं जाता है कि हमने किसी को खुशी दी है कुछ अच्छे करब किये हैं वही सारी चीज़े हमारे साथ जाती है पाकी कुछ नहीं जाएगा, सब कुछ यहीं छूट जाता है तो चलिए सारा काम खत्म होने की बादी की यहाँ पर हो चुका है लंच का टाइम आज बनाई है उरद की दाल और साथ में चावल, रोटी और करेले की सबजी जो है भूभी बनाई वी थी हमने रात को करेले खराब नहीं होते हैं करेले तो हम मतलब दो तिन टाइम तक भी खाते रहते हैं क्योंकि बहुत पसंदीदा और यहाँ पे आज मैंने अपना फेवरिट सलाद का टवा है तो चाहिए टमाटर है और थोड़ा सा खीरा है मूली है तिन चर्चे से का टीवी है आज और अभी चलिए खाना खा लेते हैं आप लोग भी खा लेजिए हमारे साथ और व्लॉग का इन यहीं कर रही हो मिलूंगे आप से एक आल एक और नहीं सुबा एक और ने व्लॉग के साथ तब तक के लिए खाते पीते रहिए मस रहिए जैसे राम